अरे ट्रेन का टाइम तो हो गया, लेकिन अभी तक ट्रेन क्यों नहीं आई? मेरे कंपटीशन के लिए देरी हो रही है।
रोहन ऐसा सोच ही रहा होता है कि तभी उसकी ट्रेन रेलवे स्टेशन की पटरी पर आ जाती है, जिसे देखकर रोहन बहुत खुश होता है और खुद से ही कहता है।
अरे वाह, आखिरकार ट्रेन तो आ ही गई। चलो अब इसमें जल्दी से चढ़कर अपनी सीट ढूंढ लेता हूँ, नहीं तो कोई मेरी सीट पर जाकर बैठ जाएगा।
रोहन तुरंत ट्रेन में चढ़ता है और अपनी खिड़की वाली सीट पर जाकर बैठ जाता है, जिसके बाद वह ट्रेन के चलने का इंतजार करता है। वहीं दूसरी तरफ देखते ही देखते रेलवे स्टेशन पर खड़े हुए सभी पैसेंजर भी ट्रेन के अंदर चले जाते हैं, जिसके बाद ट्रेन धीरे धीरे चलने लगती है। जैसे ही ट्रेन चलती है, ट्रेन चलते चलते बहुत स्पीड पकड़ लेती है और स्पीड पकड़ते ही ट्रेन के अंदर मौजूदा सभी लोग बेहोश हो जाते हैं।
अरे ये क्या, यहाँ पर तो सभी लोग बेहोश हो गए हैं। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, आखिर ये सब क्या हो रहा है और मुझे इस ट्रेन में भूत और चुड़ैल क्यों नजर आ रहे हैं?
रोहन देखते ही देखते सो जाता है। कुछ ही देर में जब रोहन की आंखें खुलती हैं, वह अपने चारों तरफ देखता है।
ये ट्रेन बादल के ऊपर कैसे खड़ी हो सकती है?
जैसे ही रोहन ट्रेन से बाहर उतरता है, वह अपने चारों तरफ देखता है। तभी रोहन की नजर एक बहुत बड़े तारे पर जाती है। वह तारा बहुत बड़ा और खूबसूरत नजर आ रहा होता है। उसके चारों तरफ प्यारे प्यारे से बादल नजर आते हैं, जिन बादलों पर बैठकर लोग यहाँ से वहाँ घूम रहे होते हैं।
अरे वाह, क्या बात है, ये तो चांद की दुनिया है, यानी कि मैं चांद की दुनिया पर पहुंच गया हूँ। क्या बात है, मेरी तो किस्मत ही खुल गई।
रोहन चांद के एक बादल पर बैठकर चांद की सैर करने के लिए निकल जाता है। वह तारों को छूता है और बादलों के ऊपर बैठकर उनकी सवारी करता है, जिसके बाद वह चांद की रंग बिरंगी दुनिया में पहुंच जाता है। लेकिन तभी उसे कुछ ऐसा नजर आता है जिसे देखकर रोहन बहुत ज्यादा घबरा जाता है।
अरे ये सब क्या देख रहा हूं मैं? इस चांद पर तो सभी लोग भूत और चुड़ैल हैं। मुझे लगता है चांद के ऊपर भूत और चुड़ैलों की अलग ही दुनिया है।
सभी भूत और चुड़ैल आपस में लड़ रहे होते हैं तो कुछ प्यार भी कर रहे होते हैं। एक चुड़ैल तो हाथ में बेलन लेकर अपने पति को बहुत मारती है। अरे देखो तो जरा इस नशेड़ी को, रोज शराब पीकर रात को घर में आता है और कमाने को कहती हूँ तो कमाता भी नहीं है। अरे ऐसा कब तक चलता रहेगा, आज मैं इसे नहीं छोड़ूंगी।
और झूम बराबर झूम शराबी, झूम बराबर झूम, झूम बराबर झूम शराबी, झूम बराबर झूम।
चुड़ैल अपने बेलन से भूत को मार मार कर भगा देती है। ये सब देखकर रोहन बहुत हंसता है और वह बादल की सवारी करते हुए चांद के चारों ओर घूमता है। तभी उसे चांद पर कई सारे झूले नजर आते हैं।
अरे वाह, कितने प्यारे प्यारे झूले हैं, मैं इन झूलों पर झूलना चाहता हूँ।
जैसे ही रोहन झूलों पर झूलने की कोशिश करता है, वह उन पर झूल नहीं पाता, क्योंकि उन झूलों पर केवल चांद पर रहने वाले भूतिया बच्चे ही झूल सकते थे।
अरे ये क्या, मैं तो इन पर झूल ही नहीं पा रहा। चलो कोई बात नहीं।
ऐसा सोचकर रोहन बादल के ऊपर बैठकर फिर से चांद की सैर करने के लिए निकल जाता है और तारों को टिमटिमाते हुए देखता है। रोहन अपने सामने इतने बड़े तारों को पहली बार देखकर बहुत खुश होता है, लेकिन कुछ ही देर बाद रोहन को बहुत तेज भूख लगती है।
मुझे तो बहुत तेज भूख लगी है, लेकिन मैं चांद की इस दुनिया पर क्या खाऊं? यहाँ पर तो सभी भूत और चुड़ैल हैं और मुझे तो ये भी नहीं पता कि ये भूत और चुड़ैल क्या खाते होंगे।
तभी रोहन को चांद पर एक भूतिया ढाबा दिखाई देता है, जिसके बाद रोहन ढाबे के पास जाकर देखता है। वहां के भूत और चुड़ैल को ढाबे का खाना खाते हुए वह देखता है। वह हैरान रह जाता है।
हे भगवान, ये मैं क्या देख रहा हूँ? ये भूत और चुड़ैल तो स्पेस के कीड़ों को खा रहे हैं। ना बाबा ना, मैं ये सब नहीं खा सकता।
तभी उसे एक बहुत तेज आवाज आती है।
अरे ये तो ट्रेन की आवाज है। लगता है ट्रेन वापस जा रही है। मुझे भी घर वापस जाना चाहिए। और ये मैं कैसे भूल गया, मेरा तो कंपटीशन भी था। कहीं मैं अपने कंपटीशन के लिए लेट ना हो जाऊं।
रोहन भागता हुआ ट्रेन में जाकर बैठ जाता है और वह अपने चारों तरफ देखता है। जो पैसेंजर उसके साथ चढ़े थे बस वही सब ट्रेन में मौजूद हैं। कुछ ही देर में ट्रेन चलने लगती है और चलते चलते बहुत तेज स्पीड पकड़ लेती है, जिसके बाद सभी पैसेंजर अपने आप बेहोश हो जाते हैं। जैसे ही रोहन की आंख खुलती है वह अपने सीलमपुर के स्टेशन पर होता है।
हे भगवान, मैं तो सपना देख रहा था। चलो कोई बात नहीं, कंपटीशन शुरू होने में केवल एक ही घंटा बाकी रहा है। मुझे जल्द से जल्द कंपटीशन में पहुंचना होगा।
रोहन जैसे तैसे करके कंपटीशन में पहुंचता है और अपने ड्राइंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करता है। रोहन अपनी ड्राइंग में सपने वाली चांद की दुनिया को बना देता है, जिसके चलते उसे पहला प्राइज मिलता है और वह कंपटीशन जीत जाता है। उस दिन के बाद से रोहन को अपने सपने की बहुत याद आ रही होती है और एक रात वह अपने मन में सोच रहा होता है।
चांद की सैर करने वाला सपना कितना खूबसूरत था और वो भूतिया ट्रेन भी कितनी प्यारी थी। काश मैं उस भूतिया ट्रेन में बैठकर अपने सभी दोस्तों और माँ पिताजी के साथ चांद पर जा पाता।
रोहन ऐसा सोचकर सो जाता है, जिसके बाद रोहन अपने सपने में फिर से रेलवे स्टेशन पर अपने सभी दोस्त और अपने परिवार वालों के साथ खड़ा होता है।
अरे वाह, ये तो वही भूतिया ट्रेन है और इस ट्रेन को चलाने वाला भी भूत ही है। माँ पिताजी, लगता है आज हम दोबारा से चांद की सैर करने जा रहे हैं। लेकिन बेटा, हम तो किराड़ी स्टेशन जा रहे हैं।
अरे रोहन, तुम कोई ट्रेन भला चांद पर कैसे जा सकती है?
<laughs> रोहन तो पूरा पागल हो गया है।
सभी यात्री जल्दी से ट्रेन में चढ़ जाइए। भूतिया ट्रेन चांद पर रवाना होने के लिए निकलने वाली है।
देखा देखा, मैंने कहा था ना, ये तो भूतिया ट्रेन है जो चांद की सवारी करवाती है।
सही कह रहे हो रोहन बेटा, चलो अब हम भी चांद की सवारी करने के लिए भूतिया ट्रेन में बैठ जाते हैं। रोहन अपने परिवार और अपने दोस्तों के साथ भूतिया ट्रेन में बैठ जाता है। जैसे ही ट्रेन चलती है उसके चलते चलते उसकी स्पीड बहुत तेज हो जाती है और तभी रोहन उसके दोस्त और उसके माता पिता के साथ ट्रेन में सो जाता है। उनके सोने के बाद जैसे ही उनकी आंखें खुलती हैं वह सभी चांद की दुनिया पर होते हैं।
चलो तुम सभी मेरे साथ, मेरे पीछे पीछे चलो, मैं तुम्हें इस चांद की सैर करवाऊंगा।
तभी रोहन के पास दो बादलों के ऊपर बैठकर एक भूत और एक चुड़ैल आ जाते हैं।
<laughs> पिछली बार तो तुमने अकेले ही पूरे चांद की सैर की थी, लेकिन इस बार हम तुम्हारी चांद की सैर करवाने में तुम्हारी मदद करेंगे।
आओ हमारे पीछे पीछे आ जाओ।
रोहन के माता पिता और उसके सभी दोस्त बादलों के ऊपर बैठकर भूत और चुड़ैल के पीछे पीछे चलने लगते हैं। देखते ही देखते भूत और चुड़ैल रोहन और उसके परिवार और उसके सभी दोस्तों को चांद की पूरी सैर करवाते हैं। ये चांद की दुनिया कितनी खूबसूरत है और यहाँ के भूत और चुड़ैल भी बहुत अच्छे हैं। काश हम भी यहाँ रह पाते। लेकिन आंटी, ये चांद की दुनिया हमारे लिए नहीं बनी।
हाँ हाँ, बहुत वक्त हो गया है, अब हमें वापस लौटना चाहिए।
मेरे मन में एक सवाल आ रहा है, मैं तुम भूत और चुड़ैलों से पूछना चाहता हूँ, आखिर तुम लोगों को चांद की सैर क्यों करवाते हो?
क्योंकि ये हमारा सपना था। हम चाहते थे कि हम पृथ्वी पर एक बहुत बड़ा सर्कस बनाएं जहाँ पर चांद की एक अलग दुनिया हो।
हाँ, लेकिन कुछ सर्कस वालों ने हमारे इस प्लान को चोरी कर लिया और हमें मार दिया। तब से हम लोगों को चांद की असली वाली सैर करवाते हैं।
तुम लोग तो बहुत अच्छा काम करते हो। मैं तुम्हारे ऊपर और ड्राइंग्स बनाऊंगा और इसमें तुम्हारा नाम भी डालूंगा।
भूत और चुड़ैल रोहन, उसके दोस्तों और उसके परिवार को वापस ट्रेन में बिठाकर पृथ्वी की दुनिया पर ले आते हैं, जिसके बाद रोहन चांद की दुनिया के बारे में लोगों को बताता है और उनकी ड्राइंग बनाता है।
भूतिया पैसेंजर्स।
रात के एक बजे कुलधरा स्टेशन प्लेटफॉर्म पर एक ट्रेन आती है। उस ट्रेन के रुकते ही काफी सारे भूतिया पैसेंजर्स उस पर धक्का मुक्की करते हुए अपने सामान लेकर चढ़ जाते हैं। ये भयानक नज़ारा देखकर आप डर गए ना? दरअसल माना जाता है कि ये स्टेशन एक Bhootiya station है। कुछ साल पहले लोगों ने यहाँ भूतिया गतिविधियों को महसूस किया था। कुछ हादसे भी हुए जिसके चलते सरकार ने इस स्टेशन को बैन कर दिया है। तभी से ये स्टेशन बंद पड़ा है। पर आखिर ये Bhootiya station कैसे बना, जानने के लिए कहानी में आगे बढ़ते हैं। रात ग्यारह पैंतीस पर साहिल और गौरव ट्रेन को चलाने वाले ड्राइवर की ड्यूटी खत्म हो चुकी थी। साथ ही वह नए नए इस नौकरी में लगे थे। तभी दोनों कहते हैं,
अरे गौरव, तूने सुना है इससे आगे वाले स्टेशन पर दो कट हैं, इसमें से जो एक कुलधरा स्टेशन है वो बंद है। हाँ सुना तो है मैंने भी, लेकिन तू मुझे ये सब क्यों बता रहा है? इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं सोच रहा था कि हम दोनों की ड्यूटी खत्म हो चुकी है, तो हम इस ट्रेन को उस प्लेटफॉर्म पर लेकर चलते हैं, देखते हैं क्या होगा। अरे तू पागल वागल है क्या? वहां भूतों का चक्कर है, अगर कुछ हुआ तो? अरे डरने वाली क्या बात है, हम ट्रेन के अंदर रहेंगे, भूत वूत आएंगे भी तो हम तेजी से ट्रेन चलाकर निकल लेंगे। पर फिर भी यार, अगर वो स्टेशन बंद है तो कुछ सोच समझ कर बंद होगा ना, जरूरत क्या है जाने की?
गौरव, बुज़दिल जैसी बातें करना बंद कर, कितना डरता है तू। और इतना तो राइट है हमारा कि ट्रेन को उधर लेकर जा सकें, किसी को पता नहीं चलेगा, थोड़ी देर में आ जाएंगे।
ठीक है, तू इतना कहता है तो चल।
ये बोलकर दोनों खाली ट्रेन में बैठते हैं और अपनी ट्रेन को उस भूतिया कुलधरा स्टेशन पर ले जाते हैं। ट्रेन जैसे ही वहां पहुंचती है, ट्रेन में बैठे हुए देखते हैं कि ये स्टेशन पूरी तरीके से सुनसान और बंजर है, जहां जाले लगे हुए थे। ये देखकर गौरव डर जाता है।
अभी यार इस स्टेशन पर तो परिंदे ने भी पर नहीं मारा होगा इतने टाइम से। देख कैसे जाले लगे पड़े हैं, मुझे तो हॉरर वाइब्स अभी से आ रही हैं।
तू फट्टू है और फट्टू वाली ही बात करेगा, डेयरिंग वाली बात करता तो ऐसे नहीं बोलता।
हाँ हाँ ठीक है।
मुझे प्यास लग रही है, मैं पानी भरकर लाता हूँ इस बोतल में। अच्छा तू कुछ खाएगा क्या?
अभी तो पागल है क्या? ये स्टेशन कब से बंद है, कौन तुझे यहाँ पकौड़े तलकर रात में देगा?
अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
तभी उनके ट्रेन की आवाज से आसपास के भूत उस ट्रेन पर चढ़ने लगते हैं। कुछ ज़ॉम्बीज भी इस तरह भटकते हैं और दो भूत तो हाथ आगे करते हुए उनके ट्रेन के आगे की पटरी से आते हैं।
मार डालेंगे हम तुम्हें, छोड़ेंगे नहीं। क्यों आए हो यहाँ? अब आए हो तो बचोगे भी नहीं। <laughs>
बहुत सालों बाद आज कुछ इंसानी मांस खाने को मिलेगा।
साली यहाँ तो भूतों का मेला लग गया है, कुछ भूत इधर से आ रहे हैं तो कुछ उधर से आ रहे हैं। मुझे बहुत डर लग रहा है, जल्दी से ट्रेन को भगा।
हाँ हाँ चालू करता हूँ, अब तो मेरी भी फट रही है।
दोनों घबराए हुए थे कि उनके डिब्बे में आंख मलते हुए टीटी आता है और कहता है,
अरे सर ट्रेन चल गई है तो बता दो, मैं लोगों के टिकट काट के आता हूँ। अरे ढंग से अपनी आंखें खोलकर देख, यहाँ लोग नहीं भूत हैं, और जब तक तू भूतों की टिकट काटेगा वही तुझे काट डालेंगे। सर ये आप कैसी बातें कर रहे हो, मैं चाय लाता हूँ।
अरे ये टीटी पागल हो गया है क्या? इसे बाहर जाने से रोक गौरव, और इसकी आंखों पर पानी डाल, मैं ट्रेन को बढ़ाता हूँ।
जैसे ही साहिल ट्रेन स्टार्ट करता है, उसकी आवाज़ से सारे भूतिया पैसेंजर्स अपना अपना सामान लेकर उस ट्रेन पर चढ़ने लगते हैं और टीटी को पकड़कर मार डालते हैं।
बाप रे बाप, मार डाला, अब क्या होगा? टीटी तो मर गया और ये भूत अंदर भी आते जा रहे हैं, क्या करूं, मुझे तो बहुत डर लग रहा है।
अरे डर मत, ट्रेन स्टार्ट हो गई है, जैसे ही हम दूसरे स्टेशन पहुंचेंगे क्या पता ये भूत भाग जाएं।
एक तरफ दोनों ट्रेन चलाकर आगे लाए ही थे कि झटके से उनकी ट्रेन रुक जाती है। दोनों गिर पड़ते हैं। तभी ट्रेन अपने आप ही उल्टी चलने लगती है और सारे भूतिया पैसेंजर्स काफी तादाद में दोनों के करीब आते हैं और उन्हें मार डालते हैं। अगले दिन ट्रेन और गौरव साहिल के गायब होने से हर जगह बात फैल जाती है। इन्वेस्टिगेशन करने पर पता चलता है कि दोनों की मौत कुलधरा Bhootiya station पर जाने से हुई है। इस बात के लिए सरकारी अफसर ट्रेन के मालिक धर्म सिंह को कहते हैं,
धर्म सिंह, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? आपकी ट्रेन एक ऐसी जगह पर चली गई जो काफी टाइम से बंद है, बैन है। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि कैसे हुआ ये सब? सर मुझे नहीं पता कैसे हुआ, वो दोनों अभी नए थे इसलिए शायद वहां चले गए, आगे से ऐसा नहीं होगा। तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? क्या तुम ऐसा कोई सच जानते हो?
देखो, मुझसे छुपाओ मत, जो भी है बता दो। आखिर उस Bhootiya station पर भूतिया पैसेंजर की क्या सच्चाई है? सर, वो मैं बताता हूँ। कुछ साल पहले की बात है। ये ट्रेन पटना से होते हुए कुलधरा स्टेशन आई थी, जिसमें काफी यात्री सफर कर रहे थे। इसी बीच मौसम का रुख ऐसा बदला कि तेज आंधी तूफान से ये ट्रेन बीच में एक स्टेशन पर रुकी। बारिश बंद होने पर जब ये ट्रेन दोबारा आगे चली तो कुलधरा स्टेशन आ गया था। कुछ यात्री यहाँ पर उतरे तो कुछ चढ़े, और जैसे ही दोबारा ये ट्रेन चालू होती है तो बारिश के पानी की वजह से ट्रेन की पटरी या हर लोहे की चीज में करंट आने लग गया और ज्यादा कोशिश करने पर ट्रेन के वायर में आग लग गई। धीरे धीरे आग बढ़ती गई। जब तक लोग आकर बचा पाते तब तक ये ट्रेन जलकर भस्म हो चुकी थी। मामला ठंडा होने के बाद जब ये ट्रेन दोबारा चालू हुई तो इस हादसे में मरे हुए यात्री बाकी लोगों को, बाकी पैसेंजर्स को मारने लग गए। बार बार ऐसा हादसा होने पर सरकार ने इस स्टेशन को हमेशा के लिए बैन कर दिया। बस सर, यही कहानी थी, लेकिन बहुत डरावनी है। रात को तो स्टेशन पर आना भी पाप है। कुछ आया भी करते थे तो भूतिया पैसेंजर उन्हें कच्चा खा जाया करते थे। ये मैंने अपनी आंखों से देख लिया था। तो क्या अब ये स्टेशन एक Bhootiya station बनकर रह जाएगा? क्या उन भूतिया पैसेंजर्स को कभी मुक्ति नहीं मिलेगी? सर, मैंने सोचा है, आखिर ये भी तो मासूम लोग थे, इनकी क्या ही गलती थी, इनके घर वाले कितने दुखी होंगे। इसलिए मैंने इनकी मुक्ति के लिए एक महापंडित से पूछा है। उन्होंने मुझे स्टेशन पर इक्यावन ब्राह्मणों से महायज्ञ करवाने को बताया है। उस महायज्ञ में इन सभी पैसेंजर्स की मुक्ति की पूजा होगी। धर्म सिंह, ये तो बहुत अच्छी बात है, तुमने इतने लोगों के बारे में सोचा। तो कब है ये? मैं भी आ जाऊंगा। अ, अगले हफ्ते सर।
कुछ दिन बाद धर्म सिंह कुलधरा स्टेशन पर अच्छे मुहूर्त को देखकर इक्यावन महापंडितों से मृत व्यक्तियों की मुक्ति के लिए महायज्ञ करवाता है, जिसके बाद दान दक्षिणा करने के बाद वो स्टेशन भूतिया पैसेंजर से मुक्त हो जाता है। लेकिन माना जाता है महायज्ञ के बाद भी स्टेशन पर आत्माएं भटकती हैं। आज भी लोग उस स्टेशन से सफर करने से कतराते हैं।
बिजलीपुर नाम का एक गांव था। उसी के पास के जंगल में छुरी नाम की एक चुड़ैल रहती थी। ऐसे ही एक दिन वो बोली,
उफ, ये गर्मी, हाय कितना बोरिंग डे है। Such a boring day, such a boring people. कोई बात ही नहीं करता मेरे से, कोई बात ही नहीं करता।
चुड़ैल गाना गाते हुए हवा में देख ही रही थी कि उसकी नजर उड़ती हुई चिड़ियों पर पड़ती है, जिसे देखकर वो कहती है,
यार इन चिड़ियों का सही है, खुले आसमान में अपनी मर्जी से कहीं भी उड़ उड़ कर इधर जाती हैं, कभी उधर जाती हैं, और इन्हें गर्मी भी नहीं लगती होगी।
लेकिन मुझे तो गर्मी भी बहुत लग रही है और मुझे उड़ने का भी मन कर रहा है, पर कैसे उड़ूंगी? एक बार खुद उड़कर देखती हूँ, आखिर मैं भी चुड़ैल हूँ ना।
ये बोलते ही चुड़ैल अपने दोनों हाथ हवा में फैलाकर उछलती है और उड़ने की कोशिश करती है, मगर नाकाम होकर गिर जाती है। चुड़ैल बार बार कोशिश करती है और बार बार गिर जाती है। तभी पत्थर में लात मारकर गुस्से में कहती है।
मैं नहीं खेल रही साला, जितनी बार कोशिश कर रही हूँ उतनी बार गिर रही हूँ। अरे कम से कम चुड़ैल बनाया था तो थोड़ी शक्तियां तो देते, अरे पंख ही दे देते ताकि थोड़ा फड़फड़ा सकूं, लेकिन नहीं, बस बहुत हो गया, अब मुझ में शक्ति नहीं है, अब मुझे कुछ खाना है।
ये बोलते ही चुड़ैल खाना खाने के लिए जैसे ही अपने घर में जाती है तो उसे अपने सामने एक मुर्गी दिखती है, जिसे देखकर उसकी लार टपकती है और कहती है।
आहा, इतनी लजीज जिंदा मुर्गी देखकर तो मेरे मुंह में पानी आ गया, जल्दी से खा जाती हूँ, मेरे पेट के चूहे भी मर जाएंगे। आजा मुर्गी आजा।
चुड़ैल उस मुर्गी को पकड़ने के लिए उसके पीछे पीछे भागती है, लेकिन चालाक मुर्गी अपने तेज कदम आगे करके भाग जाती है। कभी चुड़ैल उसकी गर्दन तक पहुंचने के लिए हाथ आगे करती है तो कभी मुर्गी फिर भाग जाती है। तभी चुड़ैल कहती है।
मुर्गी के बच्चे, आज तू कब तक मुझसे दूर भागेगी? अब तुझे पकड़ ही लूंगी, जिसके बाद तेरी बिरयानी बनाकर खाऊंगी। आजा मुर्गी आजा, लगता तुझे गाना सुनाना पड़ेगा। तू मेरी लजीज खाना, आजा आजा मेरे पेट में आजा, मिलकर मेरी भूख मिटा जा, मैं चुड़ैल तू मेरा खाना।
गाना गाने के बाद ही चुड़ैल झट से मुर्गी को झपट लेती है और उसकी गर्दन दबाकर हवा में उठाकर कहती है।
अब भागना मेरी मुर्गी रानी, अब तो कितना भागेगी, तेरी गर्दन मैंने दबोच क्यों रखी है, और अब तो मेरे पेट में जाने के लिए तैयार हो जा।
तभी मुर्गी अपने पंख से झटपटाकर उड़ने की कोशिश करती है। ये देखकर चुड़ैल कहती है।
अरे तू उड़ती भी है क्या? क्यों ना मैं इसी पर बैठकर आसमान में उड़ूं, ये मुझे पूरे आसमान की सैर करवा देगी। चल ठीक है, मैं तुझे छोड़ देती हूँ, लेकिन एक शर्त पर।
चुड़ैल मुर्गी को जमीन पर उतार देती है और उसकी गर्दन भी छोड़ देती है। तभी खांसते हुए मुर्गी बोलती है।
<coughs> शुक्रिया जो तुमने मेरी गर्दन को छोड़ दिया। प्लीज मुझे मारकर मत खाना, तुम्हारी जो शर्त होगी वो मैं मानूंगी। तो सुनो, मैं तुम पर बैठकर आसमान की सैर करना चाहती हूँ, तो कराओगी ना मुझे सैर? बड़ी अजीब चुड़ैल है, चुड़ैल बनकर भी उड़ नहीं सकती, जो मेरा सहारा मांग रही है। पर मैं कैसे तुम्हें आसमान की सैर करा सकती हूँ? तुम खुद भी तो उड़ सकती हो। लगता है मुझे वापस से तुम्हारी गर्दन को दबोचना पड़ेगा। तुम्हारा टेटुआ जो बहुत चल रहा है, जितना बोला उतना करो, मुझे आसमान की सैर कराओ।
चुड़ैल अपने बड़े नाखून और लाल आंखें दिखाकर मुर्गी को डरा देती है, जिससे मुर्गी डर कर कहती है।
ठीक है ठीक है, मैं तुम्हें आसमान की सैर करवा दूंगी। अरे ये चुड़ैल पागल है क्या? कभी मुर्गियों को उसने उड़ता हुआ भी देखा है किसी ने? चलो दिखाओ मुझे खुद पर।
ये बोलकर चुड़ैल उस पर बैठती है मगर गिर जाती है। चुड़ैल फिर बैठती है और गिर जाती है, क्योंकि वो पूरी तरीके से मुर्गी की पीठ पर बैठ नहीं पाती। मुर्गी उसके लिए काफी छोटी होती है। तभी वो कहती है।
मैं इस मुर्गी पर बैठ नहीं पा रही हूँ, मुझे इस मुर्गी को बड़ा ही करना होगा, पर कैसे?
ये बोलकर ही चुड़ैल अपनी शक्ति से उसे बड़े आकार में कर देती है, जिसके बाद वो उसकी पीठ पर बैठ जाती है और कहती है।
चल मेरी मुर्गी, तक बक तक बक ओए, तक बक तक बक, उड़ जा मेरी मुर्गी रानी। अरे राम, ये मोटी भैंस चुड़ैल दिखती हुई रुई है, लेकिन वजन पूरे हाथी जैसा है। इस मोटी को उठाकर कैसे उड़ूं? अरे उड़ती की बताऊं? उड़ रही हूँ मालकिन, उड़ रही हूँ।
ये बोलकर वो मुर्गी थोड़ी देर के लिए उड़ती है, लेकिन फिर उड़ते उड़ते नीचे गिर जाती है। तभी चुड़ैल बोलती है।
अरे मुर्गी तू गिर क्यों गई? पता भी है कितना मजा आ रहा था आसमान में, और और उड़ा, मुझे मजा आ रहा था। जी फिर से कोशिश करती हूँ। मोटी चुड़ैल कहीं की, अब देख तुझे गिराकर कैसे मजा चखाती हूँ।
मुर्गी फिर उड़ती है और इस बार उसे अजीब तरीके से उड़ाकर जमीन पर पटक देती है, जिसके बाद चुड़ैल कहती है।
अरे राम रे, मर गई, फूट गई रे, कोई तो बताओ। अरे ओ मुर्गी की बच्ची, सही से उड़ा ले वरना मैं तुझे उड़ा डालूंगी। तू भी नकली है क्या मेरी तरह, उड़ नहीं सकती है?
ये बोलकर चुड़ैल फिर उस मुर्गी पर बैठती है और वो मुर्गी उसे थोड़ी देर उड़ाकर फिर जानबूझकर जमीन पर पटक देती है, जिसके बाद वो कहती है।
मैं तेरा नाटक और नहीं झेल सकती, मुझे भूख लग रही है, अब मुझे कुछ खाना है, लेकिन मेरा खाना तो तू थी। चल छोड़, मैं गांव जाकर दो चार लोगों का खून पीकर उनका लजीज मांस खाकर आती हूँ।
चुड़ैल मुर्गी को पिंजरे में बंद कर गांव में जाकर लोगों को मारकर उन्हें खा जाती है। दो चार दिन बीतते हैं। चुड़ैल रोज मुर्गी को टॉर्चर कर उस पर उड़ने की कोशिश करती और फिर उसे पिंजरे में बंद करके गांव में जाकर लोगों को मारकर खाकर वापस आ जाती थी। ये सिलसिला दो चार दिन और चला, लेकिन एक दिन उसे बहुत भूख लगती है तो वो कहती है।
आज मेरे पेट में बड़ी गुड़गुड़ हो रही है, सुबह से कुछ नहीं खाया, मैं जरा पांच लोगों को मार कर खाती हूँ, तब तक तुम मुर्गी यहीं रहना।
चुड़ैल मुर्गी को अपने घर में बिना ताले लगाई चली जाती है। वहीं जंगल में भटकते भटकते दो लड़के आ जाते हैं। तभी उन्हें जिसके अंदर जाकर उन्हें एक मोटी सी और बोलते हैं।
ओए विराट, देख इस जंगल के अंदर तो इतनी मोटी मुर्गी है। इसे देखकर मुझे chicken leg piece, tandoori chicken, shahi biryani, chicken korma की याद आ रही है। बस और नहीं रहा जाता विराट। विराट इसका ये चिकन बनाकर यहीं खा लेते हैं। हाँ हाँ सूरज, चिकन का नाम लेते लेते अब तो मेरे मुंह में भी पानी आ गया। जल्दी से यहीं बना ले। आज की पार्टी मेरी तरफ से, कोई भी नहीं है इस जंगल में।
अरे नहीं नहीं, प्लीज मुझे मत मारो, मैं मरना नहीं चाहती।
मरना तो तुझे पड़ेगा, मेरे पेट में जो आएगी। ये बोलकर सूरज उस मुर्गी की गर्दन पकड़कर काट देता है। कुछ देर बाद दोनों उस मुर्गी को एक लकड़ी पर आंच में भून रहे होते हैं, फिर उसे उंगली चाटते हुए खा जाते हैं। ये देखकर चुड़ैल दोनों लड़कों को पकड़ लेती है और कहती है,
क्या तुम दोनों ने मेरी मुर्गी को निगल लिया है? उसका चिकन बनाकर जल्दी बोलो, वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी।
क्या वो वो मुर्गी तुम्हारी थी? हमें माफ कर दो, अगर हमें पता होता कि ये एक चुड़ैल की मुर्गी है तो हम कभी नहीं छूते उसे।
लेकिन अब तो तुमने उसे छू भी लिया और पेट भरकर डकार भी मार ली। अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुम्हें खाकर डकार मारूंगी। तूने मेरे हेलीकॉप्टर को खा लिया, अब तू गया।
ये बोलते ही चुड़ैल उन दोनों को बेरहमी के साथ मारती है और फिर उन्हें काट कर उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर कर खा जाती है। फिर मुर्गी के जाने के बाद वो उड़ने का ख्याल छोड़ देती है। चुड़ैल का टॉयलेट।
कुचिपुरी नाम का एक गांव था जहां हाल ही में शौचालय बनने की मुहिम छिड़ी थी। कुछ दिनों बाद वहां दो छोटे छोटे शौचालय भी बन गए थे। साथ ही शौच करने के पैसे देने पड़ते थे। अजीब बात तो ये थी कि दो टॉयलेट में से एक टॉयलेट पर लंबी लाइन लगी रहती थी, तो वहीं दूसरी टॉयलेट पर कोई भी नहीं जाता था क्योंकि वो बेहद ही गंदा था। तभी बबलू नाम का आदमी अपना पेट पकड़कर कहता है,
अरे राम, मेरा पेट तो गुब्बारे की तरह फूलता जा रहा है। जल्दी ही टैंकर खाली नहीं किया तो कल रात का आलू पूरी सबके सामने यहीं बाहर आ जाएंगे। आ, ऊ, ये लाइन तो बहुत लंबी है। अरे चंपा जी, ये दूसरी टॉयलेट में कोई क्यों नहीं जा रहा?
मुझे क्या पता क्यों नहीं जा रहे, तुमको जाना है तो तुम जाओ।
अरे बबलू भैया, मैं तुझे बताता हूँ, दरअसल ये टॉयलेट बहुत ही गंदा है और वो वाला साफ सुथरा है, इसलिए ज्यादा भीड़ वहीं लगी है। अच्छा अच्छा, अरे राम, अब मुझसे रुका नहीं जाता। अरे मुझे गंदे वाले टॉयलेट में ही जाना पड़ेगा।
अरे तुम दोनों को जो करना है वो करो, लेकिन मेरा सर मत खाओ। हटो यहां से, ग्राहक को आने दो। हाँ भाई, लाओ पैसे दो। ये रहे पैसे। वो औरत चंपा को पैसे दे देती है। इतने में बबलू अपना लंगोट और लोटा उठाकर गंदे वाले टॉयलेट में बैठ जाता है।
ओहो, आ, अब जाके आया मेरे बेचैन पेट को करा। ना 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 ना। लेकिन ये टॉयलेट बड़ा ही बास मार रहा है। ऐसा करता हूँ, अपनी नाक बंद कर लेता हूँ।
ये बोलकर वो नाक बंद कर लेता है। टॉयलेट में से एक चुड़ैल उसे तीन चार चाटे मारती है। अपने आसपास हैरानी से देखकर वो कहता है,
अरे कौन है? अरे कौन मार रहा है?
तेरी चाहने वाली हूं मैं। ये बोलकर चुड़ैल उसे और मारती है। बेचारा बैठे बैठे इतना पिटता है कि उसके गाल लाल हो जाते हैं। तभी वो उस टॉयलेट से भाग कर आ जाता है और घबरा कर कहता है,
अरे बाप रे बाप, तुम्हारे टॉयलेट में तो चुड़ चुड़ैल है। ए चंपा रानी, मैं तुझसे बात कर रहा हूँ, सुन क्यों नहीं रही?
अरे क्या सुनूं, तेरे को जाना है तो जा, बोनी का टाइम है। चुड़ैल आए भूत आए मेरे को क्या।
हाँ ठीक है ठीक है, तुझे तो देख लूंगा मैं चंपा रानी।
अरे पैसे तो दे हल्का होने के।
हाँ हाँ लो पैसे। कभी पेट भरने के पैसे देते थे और अब हल्का होने के भी देने पड़ेंगे।
चंपा को पैसे देकर बबलू चला जाता है। इस तरह कोई भी इस गंदे टॉयलेट में जाता तो चंपा के ज्यादा पैसे नहीं आते थे, क्योंकि उसका टॉयलेट गंदा था। ऐसे ही उन दोनों टॉयलेट पर बहुत भीड़ रहती थी, लेकिन गंदे वाले टॉयलेट में जो भी जाता वापस आ जाता था, इसलिए सब साफ वाले में अपना पानी लेकर जाया करते थे। शाम को चंपा पैसों का हिसाब कर रही थी। चलो अच्छा है, आज तो अच्छी कमाई हो गई, वरना लोग तो मेरे टॉयलेट में जाया ही नहीं करते थे, सब उस मंजू के टॉयलेट में ही जाया करते थे। पता नहीं उसका टॉयलेट इतना साफ कैसे रहता है। खैर मुझे क्या, घर चलती हूँ। उसकी ये बात सुनकर दो गुंडे पैसे छीन लेते हैं। तभी वो कहती है, अरे भला ये क्या बात हुई, मेरे पैसे वापस दो तुम दोनों। देखो रामू गगन, बेहतर होगा पैसे लौटा दो वरना।
वरना क्या, गलती कर दी तुझे छोड़कर। जैसे मंजू को मारा वैसे ही तेरा खेल खत्म करना था।
क्या मतलब?
मतलब ये कि इस टॉयलेट से अब हम पैसा कमाएंगे, ना कि तू।
गलती हो गई मुझसे जो मैंने भोली भाली मंजू को तुमसे मरवा डाला। कितनी अच्छी थी वो, रोज मेरे लिए चाय लाया करती थी। हेरी ओ चंपा बहन, ये लो तुम्हारे लिए चाय लाई हूँ। शुक्रिया मंजू। अरे मेरे टॉयलेट पर कितनी लाइन लग गई। अरे मेरे टॉयलेट में कोई क्यों नहीं गया ये, और इसके में इतनी लाइन क्यों लगा दी। अरे चंपा बहन, क्या सोच रही हो? कुछ नहीं, बस यही कि सभी गांव वाले तुम्हारे शौचालय में इतना क्यों जाते हैं, मेरे क्यों नहीं? अरे चंपा बहन, मैं तुम्हें चाय देने से पहले भी यहाँ आती हूँ और टॉयलेट साफ कर देती हूँ। अच्छा, तो अब से मैं भी कर दूंगी।
हाय, साफ करने में गंदा लगेगा पर कर लूंगी, लोगों का आना भी जरूरी है वरना मेरा खर्चा कैसे चलेगा। ये सोचकर चंपा अगले दिन से टॉयलेट में सफाई करने लगती है। फिर भी कोई उसके टॉयलेट में नहीं जाता। तभी एक औरत चंपा के टॉयलेट से बाहर आती तो पूछती है, क्या हुआ बहन, तुम इतना मुंह क्यों बना रही हो? टॉयलेट साफ नहीं था क्या? और क्या, कहाँ है साफ? मुझे तो आज भी बेकार लगा, इसलिए शौचालय में शौच करने का मन नहीं करता। ये लो पैसे। पर ये तो कम है, इतने ही रखो। ये बोलकर वो औरत चली जाती है और गुस्से में चंपा रामू और गगन से कहती है, इस मंजू ने मेरी नाक में दम कर दिया है, जाओ तुम दोनों और इसे मार डालो। उसकी बात सुनकर दोनों गुंडे मंजू को मारने जाते हैं। मंजू खुद को बचाने की कोशिश करती है लेकिन दोनों उसे मार देते हैं, जिसके बाद चंपा ही दोनों टॉयलेट के पैसे लेती थी। गलती हो गई सच में मुझसे।
कर लिया ना तूने अपनी गलती को याद, चल तू भी उसके पास पहुंच जा अब। <laughs>
ये ले भाई चाकू ले।
अरे ये तो चंपा को मारने वाला है, मुझे उसे बचाना होगा, भले ही उसने मेरे साथ ये सब किया हो। चुड़ैल जब तक बचाने जाती इतने में वो दोनों गुंडे चंपा को मार ही डालते हैं, जिसके बाद चंपा भी चुड़ैल बन जाती है और चुड़ैल बनकर वो मंजू से कहती है, मंजू मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया, शायद उसी की सजा मुझे आज मिल गई। मुझे भी माफ कर दो चंपा, मैंने तुम्हें बचाने में देरी कर दी, वरना आज तुम मेरी तरह चुड़ैल नहीं बनती। लेकिन अब जो हो गया सो हो गया, अब हमें अपने गुनाहगारों से बदला लेना, साथ ही इस टॉयलेट को हम इतना साफ कर देंगे कि दोनों टॉयलेट में भरी हुई लाइन भी होगी और किसी से भी पैसे नहीं लेंगे, बिल्कुल फ्री सेवा देंगे। अगले दिन से दोनों चुड़ैलें दोनों टॉयलेट पर कब्जा करके रहती हैं। गांव का एक आदमी पैसे देते हुए कहता है,
अरे भाई यहाँ तो चंपा बैठती थी, कहाँ गई? ए, अपने काम से काम रख तू, अब से यहाँ पर हमारा कब्जा है, वरना तुझे भी मार डालूंगा। और ये क्या, चल और पैसे निकाल। हाँ हाँ जाता हूँ जाता हूँ।
अरे भैया मैं जरा हल्का होकर आता हूँ।
ये बोलकर रामू लंबी लाइन में लोगों को धक्का मारकर उनका बाल्टी का पानी छीनकर अंदर घुस जाता है। अरे ये तो ज्यादा पैसे वसूल रहा है। हाँ, और लोगों को धक्का देकर खुद सबसे पहले चला गया, इसको तो मजा चखाना ही पड़ेगा। ये बोलकर दोनों टॉयलेट में उसे परेशान करती हैं, उसका पानी बिखेर देती हैं, फिर उसे थप्पड़ ही थप्पड़ मारती हैं। तभी वो रो कर कहता है,
अरे कौन है, अरे कौन है, कौन है जो मुझे मार रहा है यहाँ?
हम तेरी मौत हैं, वो तो सिर्फ डेमो था। ये बोलकर वो रामू को मार देती हैं। फिर टॉयलेट में लाश देखकर लोग घबरा जाते हैं और कहते हैं,
अरे ये रामू को किसने मार डाला?
हाँ हाँ, किसने मार डाला?
हमने मारा है, और अभी तो गगन को भी मारने की बारी है।
हाँ, छोड़ेंगे नहीं हम इसे।
क्यों, ऐसा क्या किया इन्होंने?
इसने हमारे साथ धोखा किया है, इसकी यही सजा है।
ये बोलकर चुड़ैल गांव के लोगों को अपने बारे में सारी बात बता देती है, जिसके बाद गांव वाले गगन के ऊपर पत्थर फेंकने लगते हैं और फिर मंजू गगन को मार डालती है।
गांव वालों, मैंने और चंपा ने अब से आपके लिए टॉयलेट की सेवा चालू कर दी है। आपको इसके पैसे नहीं देने पड़ेंगे, पर आप सबकी जिम्मेदारी है कि टॉयलेट साफ तरीके से यूज करें।
ताकि आपके बाद आने वाले इंसान को टॉयलेट गंदा ना मिले। ये बोलकर चुड़ैलें हमेशा हमेशा के लिए चली जाती हैं।
भूतिया जोमेटो वाला। रोहन टीवी देख रहा था, तभी टीवी पर खाने के एड्स देखकर वो कहता है।
ओहो यार, बहुत भूख लग रही है। खाना तो मुझसे बनेगा नहीं। एक काम करता हूँ, जल्दी से जोमेटो पर ऑर्डर कर लेता हूँ, खाना जल्दी आ जाएगा।
रोहन ये बोलते ही अपने फोन से जोमेटो पर खाना ऑर्डर कर देता है, जिसके कुछ देर बाद डिलीवरी बॉय आ जाता है और कहता है।
Yes sir, your order. Time देखना जरा, कितने बजे ऑर्डर किया था और तुम आधे घंटे के बाद आए हो। ऐसी सर्विस होती है क्या? सर दस मिनट ही लेट हुआ हूँ, ट्रैफिक जाम लग रहा था। तो मेरी गलती है, मैं पैसे नहीं दूंगा, ऑर्डर लेट लाए हो तुम। सर प्लीज़ सर ऐसे मत कीजिए, अगर मुझे ऑर्डर के पैसे नहीं मिले तो मेरे बॉस गुस्सा होंगे। सर प्लीज़ पेमेंट कर दीजिए। लगता है तुझे मेरी बात समझ नहीं आई।
ऐसा कहकर रोहन उस जोमेटो वाले आदमी को धक्का मार देता है, जिसके बाद वो जोमेटो वाला आदमी जैसे ही खड़ा होता है तो उसके हाथ में लंबे लंबे नाखून, सफेद आंखें और डरावनी शक्ल बन जाती है, जो कि भूत की होती है। फिर उसका गला पकड़कर वो कहता है।
तुम लोगों से इसीलिए नफरत होती है। तूने मुझे धक्का दिया ना, अब मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तू जानता नहीं मैं हूँ कौन, मैं हूँ भूतिया जोमेटो वाला।
भूत, तुम जोमेटो वाले भूत, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, आपसे मैं पैसे दे दिया करूँगा, मैं चिल्लाऊंगा नहीं, मुझे छोड़ दो।
अब तू मरेगा ही। तू मेरी तरह दूसरों के साथ भी ऐसी बदसलूकी करता होगा, इसलिए अब मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ सकता।
ये बोलते ही भूतिया जोमेटो वाला रोहन को मार डालता है और अपनी जोमेटो बाइक पर बैठकर दूसरों को डिलीवरी करने चला जाता है। ऐसे ही रास्ते में जाते वक्त उसकी नजर किसी जोमेटो वाले पर पड़ती है, जो कि सामने वाला इंसान उस पर हाथ उठाता है। तभी जोमेटो वाला भूत आकर उसका हाथ रोक कर कहता है।
क्यों इस पर हाथ उठा रहे हो? आखिर गलती ही क्या है इसकी?
अरे तुम बीच में पड़ने वाले कौन होते हो? और वैसे भी ये ज़ोमैटो वाला मेरा गलत ऑर्डर लेकर आया है। साहब, मैं सही ऑर्डर लेकर आया हूँ, लेकिन आपने कुछ मिनट पहले ऑर्डर चेंज कर दिया। इसमें मेरी गलती नहीं है ना, मुझे इसका नोटिफिकेशन मिला। मैं आपका पहले का ऑर्डर को लेकर निकल चुका था उसी वक्त। अच्छा, अब मुझसे जुबान लड़ाओगे? मतलब क्या है तुम्हारा, ये मेरी गलती है?
ये बोलते ही वो आदमी ज़ोमैटो वाले का कॉलर पकड़कर खींचता है। तभी ज़ोमैटो वाला अपने भूतिया रूप में आकर उस आदमी को मारता है और कहता है,
जब तुम लोगों को खाना ऑर्डर करने की तमीज ही नहीं है तो ऑर्डर ही क्यों करते हो? दो मिनट पहले ऑर्डर करके तूने चेंज कराया, फिर उसको मारा भी। कोई ज़ोमैटो डिलीवरी बॉय के साथ ऐसी बदतमीजी करे यह मुझे पसंद नहीं है। और अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
आ आ बचाओ बचाओ, भूत भूत, आ, बचाओ बचाओ। क्या तुम्हें इससे डर नहीं लग रहा? ये भूत है।
तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारी मदद के लिए ही आया हूँ।
शु, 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 शुक्रिया मेरी मदद करने के लिए।
लेकिन अब तुम चिंता मत करो, उसको तो मैं जान से मार डालूंगा, फिर कभी आगे से किसी के साथ बदसलूकी नहीं करेगा।
ये बोलते ही भूतिया ज़ोमैटो वाला उस इंसान को बेरहमी के साथ मार डालता है और कहता है,
तुम डरो मत, अगर कभी भी हम ज़ोमैटो वाले के साथ किसी ने भी बदतमीजी की या हमें नौकरों की तरह दुत्कारा तो मैं उसे मार डालूंगा। तुम डरना मत, मेरी कभी भी जरूरत हो तो मुझे तुम बुला लेना, मैं तुम्हारे सोचने पर ही तुम्हारे सामने आ जाऊंगा।
शुक्रिया भाई, मैं तुम्हारा बहुत शुक्रगुजार हूँ। पता नहीं क्यों ये हम लोगों के साथ ऐसा बर्ताव करते हैं। मेरा एक दोस्त और है, उसके साथ भी यही सब होता है। अगर खाना ज़रा सा भी लेट हो जाए तो ये लोग हमें जलील तो करते ही हैं, साथ में पैसे भी नहीं देते, और वो पैसे फिर हमें अपनी सैलरी से कटवाने पड़ते हैं। लेकिन कर भी क्या सकते हैं, घर का खर्चा तो हमें ही चलाना है ना।
मैं तुम्हारी बात को समझ सकता हूँ, मेरे साथ भी यही सब हुआ था, उसी के बाद मैं भूत बन गया।
पर क्यों? अरे तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ था?
मैं बताता हूँ, कुछ महीने पहले की बात है, मैं कबीर भी ज़ोमैटो में काम करता था। मैं वहाँ काम करके थक चुका था क्योंकि लोग जलील करने लग गए थे। जरा सी भी देरी होती तो चिल्लाया करते थे। जॉब भी नहीं छोड़ सकता था क्योंकि घर के हालात ऐसे थे कि पैसों की बहुत तंगी थी। मजबूरी इतनी कि जॉब छोड़ नहीं सकता था और ना ही कर सकता था। फिर एक दिन मैंने रात में सर्विस करना शुरू कर दिया और ऐसे ही एक रात जब मैं पहुंचा तो उस औरत को ऑर्डर देकर मैंने कहा,
मैम ये आपका ऑर्डर और ये बिल।
ये क्या है? मैंने तो चार सौ का ऑर्डर किया था और ये पाँच सौ आ रहे हैं, किस बात के हैं ये?
मैम ये आपका एड्रेस दूर था तो डिलीवरी चार्जेस हैं, प्लस जी एस टी और एक्स्ट्रा चार्ज है। आपका बिल इतना ही बना है।
What do you mean by कि बिल इतने का है? मैं एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगी, बेवकूफ बना रखा है बिल्कुल।
मैम प्लीज ऐसे मत कीजिए, आप पूरी पेमेंट कर दीजिए, मुझे कहीं और भी जाना है डिलीवरी करने।
मेरी एक बात समझ नहीं आती तुम्हें, मैं पेमेंट नहीं करूंगी, जाओ जो करना है कर लो, और ऑर्डर भी तुमसे लूंगी।
अगर पैसे नहीं मिले तो बॉस नौकरी से निकाल देगा इस बार। दोबारा कोशिश करता हूँ। Ma'am please try to understand, मैं पेमेंट लिए बिना नहीं जाऊंगा।
लगता है तू ऐसे नहीं मानेगा, अभी तेरा चप्पलों से भूत उतारती हूँ। वो औरत मानती नहीं है और मासूम जोमेटो वाले को चप्पलों से मारने लगती है और उसे अपशब्द बोलती है। आसपास के लोग जोमेटो वाले को देखने लगते हैं और शर्मिंदगी से जोमेटो वाला वापस चला जाता है। बाइक चलाते समय उसके मन में उस औरत की चुभने वाली बातें और घर की टेंशन घूम रही थी, जिसकी वजह से वो अपने सामने आता बड़ा ट्रक भी नहीं देखता और वो ट्रक जोमेटो वाले पर ट्रक चढ़ाकर उसकी जान ले लेता है।
बस तब से ही मैं भूत बनकर भटक रहा हूँ और बदले की आग में जल रहा हूँ। मैंने तुम्हारे साथ भी वही सब होता हुआ देखा, इसलिए मैंने उसे मार डाला। जो भी हमारे साथ ऐसा करता है मैं उसे मार डालता हूँ। <laughs>
तुम्हारे साथ बहुत गलत हुआ है, पर पता नहीं हम जोमेटो डिलीवरी वाले बॉय को कब इंसाफ मिलेगा, कब ये लोग इंसानियत की तरह हमसे बातें करेंगे। अब मुझे जाना होगा, मेरे घर वाले मेरा इंतजार कर रहे हैं। शुक्रिया।
ये बोलकर वो जोमेटो बॉय चला जाता है और कबीर भी किसी और घर में फूड डिलीवरी करने के लिए चला जाता है, जहां एक आंटी दरवाजा खोलती है और भूतिया जोमेटो वाला कहता है,
दादी ये लीजिए, आपका ऑर्डर आ गया।
शुक्रिया बेटा, अंदर आओ ना, पानी पी लो, बहुत थके हुए लग रहे हो तुम।
पर दादी मैं एक घंटा लेट आया हूँ, आप मुझे डांटने की जगह पानी पिला रही हैं, आखिर क्यों?
तो क्या हो गया बेटा, लेट हो ही जाता है, कौन सा तुमने कोई गुनाह कर दिया। वैसे आज मेरे पोते का जन्मदिन है, तुम अंदर आओ।
गुनाह तो नहीं किया है, पर लोग हम जैसे जोमेटो वाले बॉय के साथ बहुत बुरा बर्ताव करते हैं। आप जानती नहीं हैं, मैं एक भूतिया जोमेटो वाला हूँ जो लोगों को मार देता है, तब भी आप मुझे कुछ नहीं कहेंगी?
नहीं बेटा, क्योंकि तुम्हारी तरह मेरा बेटा भी जोमेटो में काम करता था, उसके साथ वही हुआ जो तुम्हारे साथ हुआ।
तो फिर आप इन लोगों के खिलाफ आवाज नहीं उठाएंगे? मैं भी लोगों से बहुत नफरत करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये इंसानियत की तरह सबसे पेश आए।
तुम सही कहते हो बेटा, और मैं तुम्हें इंसाफ दिलाने के लिए कल ही पूरे शहर में हर अखबार के पन्ने में तुम्हारे लिए आवाज उठाऊंगी और देखना लोगों में बदलाव जरूर आएगा। ये मेरा तुमसे वादा है बेटा। उस बुढ़िया की बात सुनकर वो भूतिया जोमेटो वाला चला जाता है और अगले दिन ही अखबार में जोमेटो वालों के साथ इंसानियत से पेश आने की खबर पढ़कर हर व्यक्ति बदल जाता है।